प्रस्ट नम्बर एक नेपाल को अहिले को विद्ध्यालेत गत्षन रचना कून चाही हो अप्षन का तीन प्लस चार प्लस तीन प्लस द्वी अप्षन का तीन प्लस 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 प्लस द्वी तर्वार स्कूल कहां अस्थापना गडिये को थियो अप्शनक रानी पोखरी काट मांडव अप्शनक तिरपुरेश्वर काट मांडव अप्शनक जोर पाटी काट मांडव अप्शनक थापा थैली काट मांडव इसको सही उतर हो अप्शनक थापा थैली काट मांडव तेस्ताई क्वेस्चन नमबर तरी रासीप यो दुहजार अठाइस बत्तिसमा नीमा सिक्षा भित्र कुन-कुन कक्षा समावेश्च अप्शनक कक्षा 5 देखी 8 अप्शनक कक्षा 6 देखी 7 अप्शन ग। कक्छा 4 देखी 7 अप्शन घण कक्छा 4 देखी 8 इसको सही अंसर हो कक्छा 4 देखी 7 गण तेस्ते कोईचन नमबर 4 माधमिक सिक्छा सहयोग कारिय करमले सन्द्य चार साथ सम्म नीमात को छात्रा भरना परतिसत कत्ती पुरियावन लच्चे राखे को छ अप्शन क 45 परतिसत अप्शन ख 50 परतिसत अप्शन ग 55 परतिसत अप्शन ग 60 परतिसत इसको सही अंसर हो कक्छा 5 परतिसत तेस्ते क्विच्चन नमबर 5 साइचिक जन्सक्ति तालिम नीती कहिले बने को छ अप्शन क 2022 अप्शन ख 2062 अप्शन ग 1272 इसको सही अंसर हो अप्शन ख 2062 तेस्ते कोईच्चन नमबर 6 माद्धमिक सिक्चा पाठ्थेकरम डाचा 2064 अनुसार आचिक परतिम पत्र मा निर्दारित भासा समूह मा कती भासा रहे को छ अप्शन क 20 भासा का भिशाई अप्शन ख 21 भासा का भिशाई अप्शन ग 22 भासा का भिशाई अप्शन ग 23 भासा का भिशाई इसको सही उतर हो 23 भासा का भिशाई गह तेस्ताई कोईचन नम्बर साथ अनुपचारिक सिक्षा विस्तार कार्यक्रम कुन उमेर्शमू का बालबाली का हरू समाबेश हुन 4 देखी 8 बर्ष सम्म, 5 बर्ष देखी 8 बर्ष सम, 6 बर्ष देखी 8 बर्ष सम, 7 बर्ष देखी 8 बर्ष सम, इसको सही उतरवग, तेस्ते, question number 8 नेपाल मा रेडियो सिक्षा, सिच्चक तालीम कहिले संचालन भः को हो, सन 1922, ख सन 1981, ग सन 1983, इसको सही उतरव, ग सन 1980, तेस्ते, question number 9 मदर्ष सिक्षा को पाठ्यक्रम, ढाचा अनुसार, समाजिक अध्यन, उर्दु भासा को पाठ्य भार कत्ती हो, क, 1, ख, 2, ग, 3, ग, 4, इसको सही उतर हो, ग, 3, तेस्ते, question number 10 सबै को लागे सिक्षा कार्यक्रम, 2004 देखी, 2009 मा कतियोटा कार्यक्रम अंग हरू, प्रोग्राम कम्पोनेंट्स छन, अप्शन, क, 4, ख, 5, ग, 6, ग, 7, इसको सही उतरो, ग, 6, तेस्ते, question number 11, 10 योजनाले, समान्य आर्थिक ब्रिधिदर काइम रहे का निम्नमाद्मिक तहको, सहजय देखने भार्नादर कत्ती परतिसत पुरियावने अनुमान गरे को छ, अप्शन, क, 4, परतिसत, अप्शन, ख, 5, परतिसत, ग, 6, ग, 7, इसको सही उतर हो, सही उतर हो, ग, 6, परतिसत, तेसते, कोईचन नंबर 12, राष्टिय सिक्षा आयोग ले, परति बेदन, 2049 ले, निम्नमाद्मिक तह, तला कामद्य कुन-कुन कक्षा समावेश गर्ना सुजाब दिये को छ, अप्शन, क, कच्छा, 4, देखी 7, ख, 7, देखी 8, कच्छा, ग, 5, देखी 8, कच्छा, ग, 6, द देखी 8, कच्छा, तेसते, कोईचन नंबर 13, विद्यार्थी ले, अभी बेक्ती गर्ने छमता, थाहा पाउन, कुन मिल्यांकन, विधी उप्युक्त होला, अप्शन क, बस्तुगत परिक्छा, ख, अंतर बार्ता, ग, रुजुशिच्ची, ग, निबंदनात्मक प्रशन परिक्छा, इसको साहे उतर हो, ग, निबंदनात्मक प्रशन सोदने, तेसते, कोईचन नंबर 14, किसोरा अवस्ता का, बाल बाली का, मा निम्न मद्दे कुन विशेश्ता पाइन, क, परिबर्तन का, अवस्ता, ख, टर्पोक, अवस्ता, ग, दोधार अवस्ता, ग, ग, समू निर्मान को अवस्ता, इसको सही उतर हो, ग, समू निर्मान को अवस्ता, तेसते, कोईचन नंबर 15, नेपाल को अंत्रिम संबिदान, 2063 मा कती मौलिक, ह, कहरू को बेवस्ता, गरिये को छ, अप्शन, क, तेर, ख, तैस, ग, 20, ग, 21, इसको सही उतर हो, ग, 21, तेसते, कोईचन नंबर 16, तलको मद्य कुन चाही हक, नेपाल को इस अगी का संबिदान, हरू मा थिये न, र, नेपाल को अंत्रिम संबिदान, 2063 मा छ, क, संपत्ति को हक, ख, बालबाली का को हक, ग, धर्म समन्धी हक, ख, देश निकाला, बिरुद्ध हक, इसको सही उतर हो, बालबाली का को हक, तेस्ते, क्वेचन नंबर 17, शिक्छा एन, 2028 चरंगत रूप मा क्रम सा लागु भायो को थियो, उक्त एन लागु हुदा, पर्थम देकी, अंतिम चरंग समन्धाला का मद्य, कती-कती जिल्ला मा क्रम सा लागु भायो को थियो, अप्षन क, अप्षन ख, तेस्ते, अप्षन गह, 2+, 13+, 14+, 29+, 25, तेस्ते, अप्षन गह, 2+, 9+, 14+, 23+, 25, इसको सही उतर हो, अप्षन क, 2+, 13+, 16+, तेस्ते, एस, क्वेचन नमर 18, इतिहास अनुसार प्रावी तहमा, धैनिक कती समय, पाठन, पाठन, हुन्नू परने भनियो को, तो कि थियो, क, एक घंटा, ख, दुई घंटा, ग, तीन घंटा, ग, चार घंटा, इसको सही उतर हो, ग, चार घंटा, तेस्ते, क्वेचन नम्बर 19, एक ग्रेड ल्याउने, बिद्यार्थी को ग्रेड प्वाइंट कती हुन्छ, अप्शन ख, दुई प्वाइंट, छ, अप्शन ख, तीन प्वाइंट, छ, अप्शन ख, चार प्वाइंट, छ, अप्शन ख, पांच प्वाइंट, छ, इसको सही उतर हो, अप्शन ख, तीन प्वाइंट, छ, तेस्ते, क्वेचन नम्बर 20, गाउं सिक्छा समेती को बैठक समन्यत्या कतीस समयमा बशनु पर छ, अप्शन क, एक महिना को एक पटक, ख, दुई महिना को एक पटक, गाउं तीन महिना को एक पटक, गाउं चार महिना को एक पटक, इसको सही अंसर हो तीन महिना को एक पटक अप्सन गौ धन्यवाद